नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने इस बैंको कोचिंग के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है और आपका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, हमने देखी राजस्थान है, इसकी ज्योग्राफी को शुरू कर रखा था और राजस्थान की ज्योग्राफी में हमारा एक टॉपिक जो पिछले वीडियो में हमने पूरा किया था, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का। आज दोस्तों मैं आपके सामने देखिए एक नया टॉपिक लेकर के आ रहा हूं, तो आप इस टॉपिक को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। और ये आज का जो टॉपिक है, ये टॉपिक रहेगा राजस्थान के अपवाह तंत्र का। दोस्तों राजस्थान का जो अपवाह तंत्र है या जो राजस्थान की नदियां हैं, ये बहुत ही डिफिकल्ट टॉपिक है। तो इस टॉपिक को मैं आपको एक एक पॉइंट को आराम से बताने वाला, तो आपका ध्यान केवल यहां से होना चाहिए। देखिए दोस्तों, आज हम देखिए यहां से राजस्थान है, इस राजस्थान के अपवाह तंत्र को पढ़ते और राजस्थान का जो आपके सामने देखिए जो अपवाह तंत्र है वो किस प्रकार से आपको याद करना है। दोस्तों सबसे पहले टॉपिक आप ध्यान रखिए, राजस्थान का अपवाह तंत्र। ये राजस्थान का अपवाह तंत्र है और इस राजस्थान के अपवाह तंत्र को मित्रों आप कह सकते हैं राजस्थान की नदियां। राजस्थान का अपवाह तंत्र बोल दीजिए या राजस्थान की आप नदियां। तो यहां से देखिए आपको कई प्रकार की यहां से नदियां हैं वो पढ़नी है, राजस्थान की नदियां। अब देखो मित्रों, सबसे पहले पॉइंट टू पॉइंट चलिए कि जब राजस्थान की नदियों को पढ़ते हैं या राजस्थान के अपवाह तंत्र को पढ़ते हैं तो राजस्थान के इस अपवाह तंत्र को मित्रों देखिए तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तीन भागों में। तीन भागों की बात करते हैं तो सबसे पहले अपवाह तंत्र है आपके सामने बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। सबसे पहला अपवाह तंत्र है मित्रों बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, ये सबसे पहला अपवाह तंत्र है। उसके बाद में देखिए मित्रों दूसरा जो अपवाह तंत्र है, इस अपवाह तंत्र का नाम है आपके सामने अरब सागरीय, अरब सागरीय अपवाह तंत्र, अरब सागरीय अपवाह तंत्र। और मित्रों तीसरा जो अपवाह तंत्र आपके सामने रहेगा वो रहेगा आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र, आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र।
देखिए मित्रों, आपके सामने राजस्थान का जो अपवाह तंत्र है, इस अपवाह तंत्र को देखिए तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहला है बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र और दूसरा है आपके सामने अरब सागरीय अपवाह तंत्र और तीसरा है आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र। मित्रों, जब सबसे पहले बंगाल की खाड़ी की बात करते हैं तो बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का राजस्थान में हिस्सा है तेईस प्रतिशत। कितना मित्रों? तेईस प्रतिशत। और अरब सागरीय अपवाह तंत्र की बात करते हैं तो इनका हिस्सा मित्रों आपके सामने कितना परसेंट रहेगा? सत्रह प्रतिशत हिस्सा रहेगा। लेकिन जब आंतरिक जल प्रवाह की बात करते हैं तो आंतरिक जल प्रवाह का हिस्सा है वो राजस्थान में कितना है? साठ प्रतिशत हिस्सा है। जब आप इन सबको काउंट करोगे तो यहां पर आपको देखिए पूरा सौ परसेंट हिस्सा मिलेगा। कितना मिलेगा मित्रों? सौ प्रतिशत हिस्सा मिलेगा। लेकिन जब मित्रों आप देखिए यहां से बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र को पढ़ते हैं या अरब सागरीय अपवाह तंत्र को पढ़ते या आंतरिक जल प्रवाह के अपवाह तंत्र को पढ़ते, तो इनकी पहले स्थिति को समझिएगा, इनकी खास बात को समझिएगा कि ये बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र क्यों है, अरब सागरीय अपवाह तंत्र क्यों है, आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र ये क्यों है। ठीक है, तो मैं अभी आपको ये चीज बताने वाला हूं। देखिए, जब आप अरब सागरीय अपवाह तंत्र को पढ़ोगे तो अरब सागरीय अपवाह तंत्र को राजस्थान में देखो कितने भागों में बांटा गया है। तो राजस्थान में आपके सामने इस अरब सागरीय अपवाह तंत्र को दो भागों में बांटा गया है। एक भाग तो है खंबात की खाड़ी का अपवाह तंत्र। मित्रों, एक तो है आपके सामने खंबात की खाड़ी का अपवाह तंत्र और दूसरा जो अपवाह तंत्र है वो है आपके सामने देखिए कच्छ की खाड़ी का अपवाह तंत्र। दूसरा है मित्रों आपके सामने देखो कच्छ की खाड़ी का अपवाह तंत्र, ये कच्छ की खाड़ी का अपवाह तंत्र है। एक आपका खंबात की खाड़ी का अपवाह तंत्र है। तो कच्छ की खाड़ी का अपवाह तंत्र, इसका मतलब यहां से देखिए क्या होगा, खंबात की खाड़ी के अपवाह तंत्र का मतलब यहां से देखिए क्या होगा। तो सबसे पहले पॉइंट को समझिए, पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा कि राजस्थान में तीन प्रकार का अपवाह तंत्र है, बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, अरब सागरीय अपवाह तंत्र और आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र। यानी बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का हिस्सा राजस्थान में तेईस है, अरब सागर का हिस्सा सत्रह है और आंतरिक जल प्रवाह का हिस्सा है वो आपके सामने साठ प्रतिशत है।
लेकिन मित्रों अरब सागरीय अपवाह तंत्र है, इनको वापस दो भागों में बांट दिया, खंबात की खाड़ी का अपवाह तंत्र और कच्छ की खाड़ी का अपवाह तंत्र। अब यहां से इसका मतलब क्या है, देखिए सबसे पहले बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र को पढ़ते हैं। तो देखिए कोई भी नदी हो, कोई भी नदी हो या ऐसी नदी जो अपने उद्गम स्थल से निकलने के बाद, अपने उद्गम स्थल से निकलने के बाद में यदि वो बंगाल की खाड़ी में जा रही है, वो आपके सामने देखो मित्रों बंगाल की खाड़ी में जा रही, तो वो अपवाह तंत्र बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र होगा। और यदि हम अरब सागरीय अपवाह तंत्र को पढ़ते हैं तो इसका मतलब क्या होगा कि ऐसी नदी जो अपने उद्गम स्थल से निकलने के बाद में अरब सागर में गिर रही है, तो अरब सागर में गिरेगी तो वो अरब सागरीय अपवाह तंत्र कहलाएगी। अरब सागरीय अपवाह तंत्र को दो भागों में बांट दिया, खंबात की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी। तो पहले खंबात की खाड़ी में जलाएगा वो अरब सागर में भी आएगा, कच्छ की खाड़ी में जो जलाएगा वो अरब सागर में भी आएगा। मित्रों आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र का मतलब क्या है? आंतरिक जल प्रवाह, ध्यान दीजिए, आंतरिक जल प्रवाह का मतलब कि ऐसी नदियां जो अपने उद्गम स्थल से निकलने के बाद ना तो किसी सागर में गिरती है, ना ही किसी खाड़ी में गिरती है और ना ही किसी महासागर में गिरती है। वो नदी खाड़ी सागर महासागर से पहले ही क्या हो जाती है मित्रों, विलुप्त हो जाती है। तो ऐसी नदियों को कहा गया है आंतरिक जल प्रवाह की नदियां। इतनी बात क्लियर हुई। तो पहले मित्रों आप देखिए साथ के साथ इनको नोट करते जाएं, साथ के साथ आप इनके स्क्रीनशॉट हैं वो आप लेते जाएं ताकि आप इनके नोट्स है वो अच्छी तरीके से तैयार है वो कर सकें। अब देखो मित्रों आगे की बात हम देखिए यहां से पॉइंट टू पॉइंट पढ़ते हैं। मान लेते हैं कि यहां पर देखिए आपके सामने पहले देखिए ये भारत का यहां से आपके सामने मानचित्र है। यहां से मित्रों आपके सामने ये भारत का सबसे पहले देखो यहां पर मानचित्र है और इस मानचित्र पर आप देखोगे, इस मानचित्र पर आप यदि देखोगे तो यहां पर आपको देखिए किस प्रकार से आपको बंगाल की खाड़ी का भाग मिलेगा और किस प्रकार से आपको देखिए अरब सागर का भाग मिलेगा, किस प्रकार से आपको देखिए कच्छ की खाड़ी का भाग मिलेगा, कैसे आपको खंबात की खाड़ी का भाग मिलेगा। मित्रों ये आपके सामने देखो प्यारा सा ये आपके सामने भारत है और इसी भारत में आप देखो यहां पर देखोगे, यहां पर मित्रों आप देखोगे तो यहां पर आपको देखिए बंगाल की खाड़ी का भाग मिलेगा। यहां पर मित्रों आपके सामने देखो ये बंगाल की खाड़ी का भाग मिलेगा, ये बंगाल की खाड़ी का भाग है। तो यहां पर तो आप ये कह सकते हैं कि ये जो भाग है आपके सामने ये तो बंगाल की खाड़ी का है, ये तो बंगाल की खाड़ी का भाग है।
और उसके बाद में मित्रों यहां से ध्यान दीजिए, इधर आपके सामने देखो यहां पर भी जल का विस्तार है। यहां पर जो आपके सामने जल का विस्तार है वो सागर आपके सामने देखिए कौन सा रहेगा, तो याद रखना है अरब सागर। इधर मित्रों आपके सामने देखो ये अरब सागर का भाग है। यहां पर मित्रों आपके पास देखिए ये अरब सागर का भाग है, इधर अरब सागर का भाग और इधर है आपके सामने बंगाल की खाड़ी का भाग। और मित्रों आप जब यहां से देखोगे तो यहां पर आपके सामने देखो यहां पर भी जल का विस्तार है। ये जो जल का विस्तार है ये तो आपको मिलेगा यहां पर कच्छ की खाड़ी के रूप में। मित्रों क्या मिलेगा यहां पर आपको? कच्छ की खाड़ी का भाग मिलने वाला। यहां पर ये कच्छ की खाड़ी है। और यहां पर जब आप देखोगे तो यहां पर आपको देखिए यहां जल का विस्तार मिलेगा। ये जो मित्रों आपके सामने जल का विस्तार है वो विस्तार आपके सामने देखो कौन सा है, खंबात की खाड़ी का है। ये आपके सामने मित्रों देखो खंबात की खाड़ी का। तो इधर बंगाल की खाड़ी, इधर अरब सागर, यहां कच्छ की खाड़ी और यहां खंबात की खाड़ी। अब यहां से देखो, मान लीजिए कि इस भारत है, इस भारत से देखिए कोई नदी निकल रही है और निकलने के बाद में यदि उस नदी का जल, उस नदी का जल मित्रों देखिए यहां भारत में बहने के बाद भी यदि वो बंगाल की खाड़ी में आकर के गिर रहा है तो वो अपवाह तंत्र तो आपके सामने बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र कहलाएगा। अगर कोई नदी यहां से निकलती है और निकलने के बाद में यदि वो नदी आपके सामने देखो अरब सागर में आकर के गिर जाती है तो वो अपवाह तंत्र अरब सागर ये अपवाह तंत्र है। और यदि कोई नदी यहां पर आपके सामने निकलने के बाद में यदि वो यहां खंबात की खाड़ी में गिरती है तो वो खंबात की खाड़ी में गिरने वाली नदी होगी। अगर वो नदी कच्छ के रण में आकर के गिर रही है तो वो नदी कच्छ के रण में गिरने वाली नदी होगी। यानी कच्छ के रण में गिरने वाली नदी होगी, यहां खंबात की खाड़ी में गिरने वाली नदी होगी। अब मित्रों यहां से आप ये ध्यान दो, यहां से आप ये ध्यान दीजिए कि जब यहां पर आंतरिक जल प्रवाह का नाम आता है तो आंतरिक जल प्रवाह की नदी जो यहां से मान लो निकल रही है और निकलने के बाद में ना तो इधर बंगाल की खाड़ी में गिर रही है, ना ही अरब सागर में गिर रही है, ना ही वो खंबात की खाड़ी में गिर रही है, ना ही वो कच्छ की खाड़ी में आकर के गिर रही। तो ऐसी जो नदियां हैं वो मित्रों आपकी आंतरिक जल प्रवाह की नदियां हैं वो रहेगी।
क्लियर हुई बात? फिर देखो हम राजस्थान के संदर्भ में देखें मित्रों, यहां से देखिए राजस्थान के संदर्भ में देखें तो यहां पर आपके सामने देखो तीन प्रकार का हमारे पास अपवाह तंत्र था। यहां से मित्रों आप देख सकते हैं कि यहां पर ये जो भाग आपके सामने आ रहा है, ये देखिए मित्रों आपके सामने ये राजस्थान का भाग है और इस राजस्थान में आप देखेंगे तो यहां पर आपको बंगाल की खाड़ी का विस्तार भी ध्यान रखना है, आपको अरब सागर का विस्तार है वो भी याद रखना है, और साथ के साथ मित्रों आपको यहां से देखिए कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी भी याद रखनी है। ये आपके सामने देखो प्यारा सा आया राजस्थान। इस राजस्थान में आप यहां से देखेंगे, इस राजस्थान में आप यहां से देखेंगे तो यहां पर आपको देखिए यहां तो मिलेगी कच्छ की खाड़ी, यहां पर तो मित्रों आपको मिलेगी कच्छ की खाड़ी, और यहां पर आपको मिलेगी खंबात की खाड़ी। मित्रों यहां पर आपको मिलेगी खंबात की खाड़ी, यहां खंबात की खाड़ी है, या खंबात की खाड़ी है। और इधर आप देखेंगे तो इधर आपके सामने अरब सागर है, यहां पर आपके पास अरब सागर है। अब कच्छ की खाड़ी है उसमें भी जल का विस्तार है, अरब सागर है उसमें भी जल का विस्तार है, और जो खंबात की खाड़ी है उस खंबात की खाड़ी में भी जल का विस्तार है। और इधर जब आप देखोगे तो इधर आपको मिलेगी देखिए कौन सी खाड़ी, बंगाल की खाड़ी मिलेगी। इधर आपके सामने बंगाल की खाड़ी मिलेगी, यानी उधर बंगाल की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, इधर एक सागर है अरब सागर। अब मित्रों यहां से आप ध्यान दो, यहां से आप ध्यान दो कि जब यहां से कच्छ की खाड़ी की बात करें तो ये कच्छ की खाड़ी आपके राजस्थान से लगभग आपके सामने 225 किलोमीटर ये दूर स्थित है कच्छ की खाड़ी। और जो खंबात की खाड़ी है, ये खंबात की खाड़ी आपके सामने राजस्थान से लगभग ये 275 किलोमीटर ये दूरी पर स्थित है, 275 किलोमीटर दूरी पर। और ये मित्रों जो आपके सामने अरब सागर है, ये अरब सागर मित्रों आपके सामने ये 400 किलोमीटर यहां पर दूरी पर स्थित है। कितनी दूरी पर है? 400 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। लेकिन मित्रों जब आप यहां से देखोगे बंगाल की खाड़ी को, तो ये बंगाल की जो खाड़ी है ये जो बंगाल की खाड़ी है मित्रों, ये बंगाल की खाड़ी आपके सामने राजस्थान से ये उनतीस सौ किलोमीटर दूरी पर स्थित है, उनतीस सौ किलोमीटर दूरी पर स्थित है। अब यहां से देखिए तीन प्रकार का अपवाह तंत्र होगा, यानी भारत के किसी क्षेत्र से कोई नदी निकल रही है तो निकलने के बाद में या तो वो बंगाल की खाड़ी में जाएगी तो वो बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र कहलाएगी। अगर कोई नदी यहां से निकलने के बाद में यदि वो अरब सागर में आ रही है तो वो नदी अरब सागरीय अपवाह तंत्र कहलाएगी। लेकिन राजस्थान के अपवाह तंत्र में आप देख रहे हो तो ये जो अरब सागरीय जो अपवाह तंत्र है, इस अपवाह तंत्र को दो भागों में बांटा गया है। क्यों? क्योंकि जब यहां से कोई नदी निकल करके कच्छ की खाड़ी में आएगी तो कच्छ की खाड़ी का जल है वो अरब सागर में आएगा, और खंबात की खाड़ी में आएगी तो खंबात की खाड़ी का जल है वो भी अरब सागर में आएगा। तो यहां से जब आप ये देखोगे कि यहां से आपके सामने जो नदियां यहां से निकलने के बाद में बंगाल की खाड़ी में जा रही है वो बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र है। तो मित्रों जब आप देखिए यहां से चंबल नदी को पढ़ोगे, जब आप चंबल नदी को पढ़ोगे तो ये चंबल नदी देखिए यहां से आपके सामने एमपी की जनापाव की पहाड़ी से निकलेगी और वहां से निकलने के बाद में देखिए आपके सामने ये चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, यहां होते हुए देखिए आपके सामने ये यूपी में आ जाएगी और यूपी में जाकर के ये चंबल नदी है वो आपकी यमुना नदी में मिल जाएगी। फिर यमुना नदी है वो क्या करेगी, यमुना नदी इलाहाबाद प्रयागराज में जाकर के गंगा नदी में मिल जाएगी। और फिर गंगा नदी क्या करती है, इधर से आप देखोगे तो यहां से आपके सामने ये गंगा नदी इस प्रकार से बहती है, ये गंगा नदी इधर तक तो ये गंगा नदी रहती है, इधर फिर आप बांग्लादेश में आकर पद्मा हो जाती है। तो इधर से आपके सामने देखो ये सांगपो नदी निकलती तिब्बत के पठार से सांगपो, फिर ये दियांग, दियांग से हो जाती आपके सामने ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र से आपके सामने ये हो जाती है जमुना नदी। तो इधर से जमुना और इधर से देखिए आपके सामने ये पद्मा मिलकर के मेघना नदी के रूप में यहाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो अभी तो दोस्तों मैं आपके सामने इनका बेस पहले क्लियर करवा रहा हूं, ताकि जब हम इन नदियों को एक एक पढ़ेंगे तो वहां पर आपको कोई परेशानी ना हो। तो आपको ऐसा ही पढ़ना कि हमें परेशानी का सामना है वो नहीं करना पड़े। तो दोस्तों यदि परेशानी का सामना करना आपको अच्छा लगता है तो आप इन नदियों को सीधा पढ़ लो, वरना एक एक की लोकेशन को उठाओ, एक एक की स्थिति को समझो, तब जाके पूरी की पूरी नदियां हैं वो आपके दिमाग में सर्च हो जाएगी। दोस्तों गारंटी रहेगी इस बात की कि सारी की सारी नदियां आपके दिमाग में रहेगी, लेकिन जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूं पहले आप उस तरीके से थोड़ी सी इसकी बेसिक स्थिति को समझ लीजिए।
बेसिक स्थिति समझ में आने के बाद में ये सारी नदियां एक हो जाएगी। सारी की सारी नदियों को हम एक मुट्ठी में बंद कर लेंगे और एक मुट्ठी में बंद करके उसको पूरे को खोलेंगे तो सारी नदियां बिखर जाएगी और बिखरी हुई नदियों को हम यहां से पढ़ करके उसको मुट्ठी में बंद कर लेंगे और एक कर लेंगे। देखना यहां से एक एक नदियों को मित्रों, देखिए जैसे यहां से ये चंबल नदी यहां से निकली तो ये जाएगी बंगाल की खाड़ी में। तो चंबल नदी को जब आप यहां से पढ़ोगे तो मैं आपको आगे बताऊंगा इसकी पूरी डिटेल। ये चंबल नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरेगी तो बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र में शामिल होगी। लेकिन इस चंबल नदी के साथ साथ कुछ इनकी ऐसे करके कुछ सहायक नदियां भी आ जाती है मित्रों। यहां से कुछ यहां से सहायक नदियां भी आती है, तो वो सहायक नदियां भी देखिए क्या करेगी, इस चंबल के साथ साथ जाएगी। ये चंबल नदी के साथ साथ जाएगी और अपना जल बंगाल की खाड़ी में लेकर जाएगी। ये बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र की नदियां हो जाएगी। फिर इधर से हम देखें तो देखिए यहां से एक माही नदी आती है जो एमपी की आपके सामने मेहंद झील से निकलती है। ये माही नदी यहां से निकलने के बाद में ये नदी देखो यहाँ बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर होते हुए यहां से ये नदी बहेगी और बहने के बाद में ये अपना जल कहां लेकर आ जाएगी, या खंबात की खाड़ी में लेकर आ जाएगी। तो ये खंबात की खाड़ी के अपवाह तंत्र में शामिल होगी। उसके साथ साथ देखिए इनकी ऐसे करके कुछ सहायक नदियां आएगी, जैसे इधर से जाखम नदी आ जाती है, इधर से आपकी सोम नदी आ जाती है, इधर से आपकी मुरेन नदी आ जाती है, इधर से आपके सामने अन्नास नदी आ जाती है, इधर से आपके सामने देखिए चाप नदी आ जाती है, इधर से आपके सामने ये ईरू नदी आ जाती है। ऐसे करके इस माही और माही की सहायक नदियां अपना जल कहां गिरेगी, खंबात की खाड़ी में। उसके बाद में कच्छ के रण की बात करें तो देखिए कच्छ की खाड़ी में, कच्छ के रण में यहां से आपके सामने अजमेर की नागपाड़ी से देखो इस प्रकार से लूणी नदी निकल करके आती। ये लूणी नदी यहां से अजमेर, अजमेर से नागौर, नागौर से जोधपुर और जोधपुर से देखिए इधर पाली, पाली से ये बाड़मेर, बाड़मेर से जालोर होते हुए ये नदी सीधी आएगी आपके सामने कच्छ की खाड़ी में। और साथ में इनकी सहायक नदियां जैसे आपकी जोजड़ी है, आपकी बांडी है, मेटड़ी है, लीलड़ी है, सुकड़ी है, जवाई है, सागी है, खारी है। तो ये सारी की सारी नदियां आकर मिलेगी कच्छ की खाड़ी में। ये पहले लूणी नदी में मिलती है और उसका जल है वो सीधा कच्छ की खाड़ी में आकर के गिर जाता है। तो ऐसे करके ये नदियां अपना जल है वो किसी खाड़ी या किसी सागर या महासागर में लेकर के चली जाती है। लेकिन मित्रों जब आंतरिक जल प्रवाह का मतलब देखें तो आंतरिक जल प्रवाह की नदियों का मतलब मैंने कहा कि ऐसी नदियां जो अपने उद्गम स्थल से निकलने के बाद में ना तो कच्छ की खाड़ी में आएगी, ना ही वो अरब सागर में आएगी, ना ही खंबात की खाड़ी में और ना ही बंगाल की खाड़ी तक पहुंच पाती, वो उससे पहले ही विलुप्त हो जाती। तो वो नदियां आपकी आंतरिक जल प्रवाह की नदियां होगी। जैसे आप मरुस्थल में देखेंगे तो यहां से देखिए आपके सामने एक नदी है काकनी या काकनी नदी, वो यहां से निकलने के बाद में केवल जैसलमेर जिले में बहती है और जैसलमेर में भुज झील का निर्माण करके यहीं पर विलुप्त होती है। तो ये नदी आगे जल इसका नहीं जाएगा।
तो ये तो ही तीन प्रकार की स्थिति। तो मित्रों पहले तो आप इनका यहां से स्क्रीनशॉट है वो ले ले, ले लिया आपने स्क्रीनशॉट यहां से। अब देखिए मित्रों यहां से मैं आपको एक एक नदियों के बारे में विस्तार से पढ़ाता हूं, देखना। देखो मित्रों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आंतरिक जल प्रवाह की नदियां। जो कुछ आपके सामने छोटी छोटी नदियां आती है, लेकिन वो छोटी छोटी नदियां आपके सामने कई बार महाभारत बन जाती है। वो छोटी छोटी नदियों से प्रश्न बार बार आते हैं, लेकिन अपन लोग इसको क्या कर देते हैं, गलत कर देते हैं। तो मित्रों आज के बाद में आप बिल्कुल ये समस्या अलग कर दीजिए कि नदियों से कोई भी प्रश्न आएगा तो वो आपका आंसर गलत नहीं होगा। आपका नदियों से संबंधित कोई प्रश्न होगा तो वो गलत नहीं होगा। तो मित्रों सबसे पहले हम शुरुआत करने जा रहे हैं यहां से छोटी नदियों से। तो यहां पर देखिए आपके सामने सबसे पहला जो अपवाह तंत्र है उस अपवाह तंत्र का नाम है आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र। दोस्तों आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र, तो आंतरिक जल प्रवाह का जो अपवाह तंत्र है उस अपवाह तंत्र को आप हेडिंग के रूप में लिख सकते हैं। और अभी हम यहां से एक एक नदी को पढ़ेंगे। आंतरिक जल प्रवाह का अपवाह तंत्र। अब इस आंतरिक जल प्रवाह के अपवाह तंत्र में देखो सबसे पहले मित्रों हम बात करेंगे देखिए घग्गर नदी की। कौन सी नदी की मित्रों? तो याद रखना है घग्गर नदी की, कि ये घग्गर नदी जो आंतरिक जल प्रवाह की नदियों की श्रेणी में आती है, इनकी क्या विशेषता है, ये नदी कहां से निकलती है और इनकी क्या-क्या यहां से स्थिति है वो बनती है। देखो मित्रों सबसे पहले यहां से देखो आप, यहां पर मान लेते हैं मित्रों कि यहां पर आपके सामने देखो नदी है घग्गर नदी। यहां पर मित्रों आपके सामने नदी कौन सी है? घग्गर नदी है। अब ये घग्गर नदी देखो निकलती कहां से मित्रों, ये जो घग्गर नदी है ये आपके सामने निकलती कहां से? तो यहां पर आपके सामने देखिए यहां से आपको एक हिमालय मिलेगा। यहां से मित्रों आपके सामने देखिए यहां से एक हिमालय मिलेगा और उस हिमालय का नाम रहेगा आपके सामने शिवालिक हिमालय। यहां से आपके पास में एक हिमालय रहेगा मित्रों जिसका नाम है शिवालिक हिमालय, शिवालिक हिमालय। और इस शिवालिक हिमालय की बात करते हैं तो यहां पर आपके पास दूसरा हिमालय और मिलेगा जिसका नाम होगा कुमायूं। मित्रों कुमायूं गढ़वाल हिमालय, कुमायूं गढ़वाल हिमालय, कुमायूं गढ़वाल हिमालय।
और इसी हिमालय की बात करें, शिवालिक हिमालय या कुमायूं गढ़वाल हिमालय की बात करें तो मित्रों ये जो शिवालिक जो हिमालय है, ये जो आपका शिवालिक हिमालय है, ये तो हिमालय का समांतर क्रम के आधार पर या ऊंचाई के आधार पर हिमालय का भाग है। ये तो समांतर क्रम या ऊंचाई के आधार पर हिमालय का पार्ट है शिवालिक हिमालय। दोस्तों जब आप देखिए यहाँ पर हिमालय पर्वत श्रेणी को पढ़ोगे हिमालय को, तो हिमालय को समांतर क्रम के आधार पर या ऊंचाई के आधार पर उनको चार भागों में बांटा गया। जैसे आपका पहला हिमालय पार हिमालय, ट्रांस हिमालय, पश्चिमी हिमालय, कृष्णागिरी हिमालय। दूसरा जो आपका हिमालय आएगा वो महान हिमालय आएगा, वृहत हिमालय आएगा, हिमाद्री हिमालय आएगा, ग्रेट हिमालय आएगा, आंतरिक हिमालय आएगा। तीसरा जो हिमालय रहेगा वो आपका मध्य हिमालय, उसके बाद में लघु हिमालय या शिवालिक हिमालय, और चौथा जो हिमालय आता वो शिवालिक हिमालय आता। इस शिवालिक हिमालय को उप हिमालय, बाह्य हिमालय भी कहा जाता, दक्षिणी हिमालय भी कहा जाता। और अगर हम नदियों की बात करें तो नदियों के उद्गम के आधार पर अगर हम देखें तो नदियों के उद्गम के आधार पर भी हिमालय को चार भागों में बांटा गया। जैसे आपका पंजाब कश्मीर हिमालय, कुमायूं गढ़वाल हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। दोस्तों हम इन हिमालयों की भी चर्चा करेंगे, लेकिन हमारी अभी यहाँ राजस्थान ज्योग्राफी चल रही। जैसे राजस्थान ज्योग्राफी के टॉपिक कंप्लीट होते हैं तो हम चलेंगे सीधा इंडियन ज्योग्राफी में। उस इंडियन ज्योग्राफी में भी हम एक एक पार्ट को लेकर के बात करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो प्लीज पहले आप साथ के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर दें। आप देखो घग्गर नदी है वो शिवालिक हिमालय से देख रहे हैं आप, यहां से शिवालिक हिमालय का भाग है और यहां पर आपके सामने ये कुमायूं या गढ़वाल हिमालय का भाग भी रहेगा। तो यहां से आपके सामने देखिए शिवालिक हिमालय या कुमायूं या गढ़वाल हिमालय, यानी नदियों के उद्गम के आधार पर तो घग्गर नदी कुमायूं या गढ़वाल हिमालय से निकलती है और समांतर क्रम या ऊंचाई के आधार पर यह घग्गर नदी शिवालिक हिमालय से निकलती है। और यहां पर यह घग्गर नदी देखिए यहां पर आपके सामने कालिका माता के मंदिर के पास से, कालिका माता का मंदिर है यहां पर आपके सामने हिमाचल प्रदेश में, वहां से ये घग्गर नदी निकलती है। ये घग्गर नदी देखिए मित्रों यहां से आपके सामने निकलेगी और यहां से निकलने के बाद में देखो मित्रों ये नदी यहां से निकलने के बाद में पहले हिमाचल प्रदेश में बहती है। कहां बहती है? हिमाचल प्रदेश में बहती है। और हिमाचल प्रदेश में बहने के बाद, हिमाचल प्रदेश में बहने के बाद देखिए ये घग्गर नदी आपके सामने हिमाचल प्रदेश से आ जाती है कहां? तो मित्रों याद रखना है आपके सामने हरियाणा में।
कहां प्रवेश कर जाती है? हरियाणा में प्रवेश करती है। और हरियाणा में प्रवेश करने के बाद में ये नदी मित्रों आपके सामने राजस्थान में प्रवेश करती है। और जब राजस्थान की बात करें दोस्तों, राजस्थान की जब बात करें तो राजस्थान में आपके सामने स्थान है तलवाड़ा। कौन सा स्थान है मित्रों? तलवाड़ा। और तलवाड़ा है, यहां पर आपको एक तहसील मिलती है जिसका नाम है टिब्बी तहसील। और ये टिब्बी तहसील मित्रों आपकी है हनुमानगढ़ जिले में। कहाँ है? हनुमानगढ़ जिले में। तो घग्गर नदी जैसे शिवालिक हिमालय, कुमायूं, गढ़वाल हिमालय, हिमाचल प्रदेश से मित्रों निकलेगी तो निकलने के बाद में देखो ये नदी क्या करती है, यहां से बहती है। और यहां से बहते बहते इस नदी का जो जल है वो जल हरियाणा में आ जाता है। और हरियाणा में आने के बाद में ये नदी देखिए राजस्थान में आपके सामने तलवाड़ा, टिब्बी, हनुमानगढ़ में प्रवेश कर जाती है। जैसे हनुमानगढ़ में ये नदी प्रवेश करेगी तो हनुमानगढ़ जिले में आकर के ये नदी देखो मित्रों क्या हो जाती है, यहाँ पर विलुप्त हो जाती है। ये नदी यहाँ पर हनुमानगढ़ जिले में क्या हो जाएगी, तो मित्रों याद रखना यहाँ पर ये पहले विलुप्त हो जाएगी। ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट को। आप ये सोच रहे हो कि सर गलत पढ़ा रही है, विलुप्त या हनुमानगढ़ में नहीं है तो पाकिस्तान में जाती है। मैं पाकिस्तान में भी लेकर जाऊंगा मित्रों इस नदी को, लेकिन यहां से क्रम से एक एक पॉइंट को समझिएगा। ये नदी जैसे यहां से निकलेगी, निकलने के बाद हनुमानगढ़ में तलवाड़ा टिब्बी हनुमानगढ़ में प्रवेश करेगी, तो हनुमानगढ़ में प्रवेश करके हनुमानगढ़ में विलुप्त होती। लेकिन मित्रों इस नदी का जल देखिए यहां से देखिए हनुमानगढ़ से कैसे जाता। जब यहां पर वर्षा की प्राप्ति देखिए क्या हो रही है मित्रों, ज्यादा हो रही है। वर्षा की प्राप्ति जब इस यहां ज्यादा हो रही है तो इस घग्गर नदी का मित्रों जो जल है वो जल आपके सामने देखिए इस हनुमानगढ़ जिले से देखिए कहां चला जाएगा, तो याद रखिए मित्रों आगे आपके सामने गंगानगर जिले में चला जाएगा। यहां पर मित्रों इसका जल है वो कहां चला जाएगा, तो याद रखना है आपके सामने गंगानगर जिले में चला जाएगा। यानी यहां पर आपके सामने इस नदी का जल है वो कहां प्रवेश करेगा, गंगानगर जिले में प्रवेश कर जाएगा। और गंगानगर में आपको एक तो शहर मिलेगा जिसका नाम है अनूपगढ़। एक तो शहर है मित्रों आपके सामने अनूपगढ़, और दूसरा जो शहर है वो आपके सामने मिलेगा सूरतगढ़। एक शहर आपको मिलेगा सूरतगढ़। ये जो अनूपगढ़ और जो सूरतगढ़ है, ये अनूपगढ़ और जो सूरतगढ़ है, यहां गंगानगर में आकर के ये नदी क्या हो जाती है, वापस यहां विलुप्त होती है। क्यों? क्योंकि जैसे ये नदी यहां से निकलेगी, निकलने के बाद में हनुमानगढ़ में प्रवेश करते यहां विलुप्त होगी। लेकिन वर्षा की प्राप्ति ज्यादा हो रही हो तो इस नदी का जल आ जाएगा गंगानगर में और गंगानगर के अनूपगढ़ और सूरतगढ़ तक पहुंचे जाता। लेकिन मित्रों ये जो आपकी घग्गर नदी है, ये जो आपकी घग्गर नदी है, इस घग्गर नदी में आती है बाढ़। क्या आती है? बाढ़ आती है। तो बाढ़ आने की स्थिति में दोस्तों, बाढ़ आने की स्थिति में इस घग्गर नदी का जो जल है मित्रों, वो जल पहुंच जाता है सीधा कहां? तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों, इसका जल चला जाएगा पाकिस्तान में। कहां चला जाएगा? पाकिस्तान में चला जाएगा। किस नदी का जल? तो यहां पर देखिए आपके सामने इस घग्गर नदी का जल है वो कहां पहुंच जाएगा? तो याद रखना है पाकिस्तान में पहुंच जाएगा। कहां पहुंचेगा? पाकिस्तान में। मित्रों यहां पर इनका जल है वो देखिए कहां प्रवेश कर जाएगा? पाकिस्तान में प्रवेश कर जाएगा। और पाकिस्तान में आपके सामने एक स्थान है जिसका नाम है फोर्ट अब्बास। फोर्ट अब्बास, ये जो फोर्ट अब्बास है आपके सामने पाकिस्तान में, वहां पर देखिए ये नदी एक साथ यहां पर विलुप्त हो जाती। तो इस नदी का जल ना तो किसी खाड़ी में गया और ना ही किसी महासागर में गया, ना ही किसी सागर में गया। ना तो सागर में जा रहा है, ना किसी खाड़ी में जा रहा है, ना किसी महासागर में जा रहा है। तो ये नदी सागर, महासागर या खाड़ी से पहले ही क्या हो रही है? विलुप्त हो रही। तो ये नदी कैसी नदी हुई? ये आंतरिक जल प्रवाह की नदी हुई मित्रों। कौन सी नदी हुई? आंतरिक जल प्रवाह की नदी। अब वापस ध्यान से समझिएगा, घग्गर नदी शिवालिक हिमालय, कुमायूं, गढ़वाल हिमालय, वहां से कालिका माता मंदिर हिमाचल प्रदेश, वहां से निकली। वहां से निकलने के बाद में हरियाणा में बही। कहां बही है? हरियाणा में। और हरियाणा में बहने के बाद ये राजस्थान में तलवाड़ा, टिब्बी, हनुमानगढ़ में प्रवेश करके यहाँ विलुप्त होती। लेकिन जब वर्षा की प्राप्ति ज्यादा हो तो इस नदी का जल गंगानगर के अनूपगढ़, सूरतगढ़ तक पहुंच जाता। लेकिन इस नदी में जब यहां पर देखिए बाढ़ की स्थिति आ जाती, जब इस नदी में देखिए बाढ़ की स्थिति आती है तो बाढ़ आने के कारण इस नदी का जल पाकिस्तान में चला जाता और पाकिस्तान के कहा फोर्ट अब्बास में पहुंच जाता। तो दोस्तों इस घग्गर नदी की हम यहां से बात करें तो इस घग्गर नदी में देखिए क्या आती है? बाढ़ आती है। और बाढ़ आने के कारण इस नदी को कहा जाता है राजस्थान का शोक। मित्रों क्या कहा जाता है इसको? राजस्थान का शोक कहा जाता है। अब वापस ध्यान से देखिए, जब ये नदी आपके सामने पाकिस्तान में प्रवेश करती है तो पाकिस्तान में इस घग्गर नदी को मित्रों कहा जाता है हकरा नदी। पाकिस्तान में तो इसको क्या बोल देंगे आप? हकरा नदी बोल देंगे। लेकिन मित्रों जब आप यहां से देखोगे, जब आप यहां से देखोगे कि गंगानगर और हनुमानगढ़ का जो भाग है, यहां पर जब आपके सामने ये घग्गर नदी बहती है तो ये घग्गर नदी देखिए गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले में यहां पर आपके सामने एक पाट के रूप में बहती है। किस रूप में बहती है दोस्तों? एक पाट के रूप में बहती है। और इसके पाट को देखिए क्या कहा जाता है मित्रों, तो याद रखना इसके पाट को नाली कहा जाता है।
इसके पाट को क्या कहा जाता है? नाली। तो घग्गर नदी का जो पाट है वो पाट ही क्या कहलाता है? नाली कहलाता है। यानी घग्गर नदी गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले में आपके सामने एक पाट के रूप में बहती है और इसके पाट को ही क्या कहेंगे? नाली कहेंगे। और इन्हीं नाली प्रदेशों में आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा यहां पर बासमती चावल है वो होता है। ठीक है, घग्गर नदी एक पाट के रूप में बहती है तो इसको पाट को तो क्या कहेंगे? नाली कहेंगे। और इस नाली प्रदेशों में आप देखोगे मित्रों तो यहां पर बासमती, बासमती चावल होते हैं, यहां पर बासमती चावल की खेती होती है, इसलिए यहां पर इस क्षेत्र को कहा जाता है मित्रों राइस बेल्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? राइस बेल्ट कहा जाता है, राइस बेल्ट याद रखिएगा। उसके बाद में देखिएगा नाली क्या है, नाली क्या है? तो नाली है मित्रों आपके सामने घग्गर नदी का पाट और एक नाली है आपके सामने भेड़ की नस्ल। तो नाली है वो भेड़ की नस्ल भी कहलाती है और नाली है वो घग्गर नदी का पाट भी कहलाता है। उसके बाद में मित्रों आगे चलते हैं तो यहां पर देखिए आपके सामने जब ये नदी हनुमानगढ़ जिले में बहती है, जब ये नदी हनुमानगढ़ जिले में बहती है तो देखिए यहां पर आपके सामने हनुमानगढ़ जंक्शन आता है। कौन सा जंक्शन आता है मित्रों? हनुमानगढ़ जंक्शन। तो ये जो हनुमानगढ़ जंक्शन है ये इस घग्गर नदी के पेटे से देखिए ध्यान रखिए नीचे बसा हुआ। हनुमानगढ़ जंक्शन है वो घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसा हुआ है। और यहां पर देख रहे हैं आपकी ये राजस्थान के तलवाड़ा में प्रवेश कर रही, टिब्बी तहसील हनुमानगढ़ में प्रवेश कर रही। तो यहां पर मित्रों आपके सामने एक झील आती है जिसका नाम है तलवाड़ा झील। कौन सी झील आती है मित्रों? तलवाड़ा झील। ये तलवाड़ा झील है ये भी घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसी है, पेटे से, पेटे से नीचे बसी है। तो यानी हनुमानगढ़ जंक्शन और तलवाड़ा झील है वो घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसी है। और ये हनुमानगढ़ जंक्शन है वो इसी घग्गर नदी के किनारे बसा हुआ है। जब ये नदी हनुमानगढ़ जिले में प्रवेश करती है मित्रों, ये हनुमानगढ़ जिले में प्रवेश करती है तो यहां से देखिए आपके सामने कुछ सभ्यता इस नदी के किनारे से प्राप्त होती है। सबसे पहले मित्रों एक सभ्यता है जिसका नाम है कालीबंगा सभ्यता। कालीबंगा सभ्यता के बाद में एक नाम और है जिसका नाम है पीलीबंगा सभ्यता।
एक सभ्यता है जिसका नाम है रंग महल सभ्यता। तो देखिए पीलीबंगा, कालीबंगा और रंगमहल, ये तीनों के तीनों जो सभ्यता है मित्रों, ये तीनों की तीनों जो सभ्यता है वो सभ्यता कौन सी नदी के किनारे से प्राप्त होती है? तो मेरे प्यारे स्टूडेंट सारे के सारे ध्यान देंगे। यहां से घग्गर नदी, इस घग्गर नदी के किनारे से कालीबंगा सभ्यता, यहां से आपके सामने पीलीबंगा सभ्यता और पीलीबंगा सभ्यता के बाद में रंगमहल सभ्यता। कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल सभ्यता, ये तीनों की तीनों जो सभ्यताएं हैं, ये तीनों की तीनों सभ्यताएं हैं मित्रों, ये आपके सामने घग्गर नदी के किनारे पर प्राप्त हुई है। उसके बाद में देखिए गंगानगर जिले का यहां से अनूपगढ़ और यहां से मित्रों आपके सामने सूरतगढ़, गंगानगर और अनूपगढ़, ये दोनों आपके सामने अनूपगढ़ और गंगानगर का जो सूरतगढ़ है वो इसी नदी के किनारे पर बसे हुए हैं। हनुमानगढ़ जंक्शन घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसा है और गंगानगर का सूरतगढ़ और अनूपगढ़ है वो घग्गर नदी के किनारे पर बसे हुए मित्रों। इतनी बात क्लियर हुई। उसके बाद में देखिए आगे चलें तो यहां से देखिए हरियाणा जो राज्य है, इस हरियाणा राज्य में आपको यहां पर एक झील मिलेगी। दोस्तों यहां पर आपके सामने देखिए एक झील मिलेगी, ये मान ली हमने यहां से झील। अब देखो इस झील में हम भर देते हैं यहां से पानी, भर दो पानी, ये पानी भर दिया। और इस झील का नाम है मित्रों आपके सामने देखो ओटू झील। कौन सी झील है ये? आपके सामने ओटू झील है। कौन सी झील है? ओटू झील है। और ये ओटू झील आपको देखिए कहां मिलेगी, तो हरियाणा में एक जगह है जिसका नाम है सिरसा। सिरसा, ये सिरसा है हरियाणा में, वहां पर ओटू झील बनी। इस ओटू झील को जो मित्रों जल की आपूर्ति होती है, वो जल की आपूर्ति देखो कौन सी नदी करती है, तो याद रखना है मेरे दोस्तों यहां पर ये घग्गर नदी इसको जल की आपूर्ति करती है। यानी सिरसा हरियाणा में जो ओटू झील है, इस ओटू झील को जो जल की आपूर्ति है वो घग्गर नदी करती है। इतनी बात क्लियर हुई। उसके बाद में देखो यहां से इस घग्गर नदी को किस किस उपनाम से पुकारा जाता है। देखो मित्रों इस घग्गर नदी को किस किस उपनाम से पुकारा जाएगा, तो सबसे पहले देखिए इस नदी को कहा जाता है नट नदी। क्या कहा जाता है इसको? नट नदी कहा जाता है। इस नदी को कहा जाता है दोस्तों मृत नदी। क्या कहा जाता है इसको? मृत नदी। इस मृत नदी को कहा जाता है लेटी हुई नदी। इसको कहा जाता है लेटी हुई नदी।
नट नदी, मृत नदी, लेटी हुई नदी। उसके बाद में इस नदी को कहा जाता है आपके सामने चौतांग नदी। इसको कहा जाता है मित्रों चौतांग नदी। और इसी नदी को कहा जाता है आपके सामने सोतर नदी। इसको सोतर नदी बोल दो, इसको चौतांग नदी बोल दो, इसको लेटी हुई नदी बोल दो, इसको मृत नदी बोल दो, इसको आप नट नदी बोल दो और इसी नदी को राजस्थान का शोक बोल दो। लेकिन मित्रों यहां से आपसे और भी प्रश्न पूछने वाला है, यहां से और भी प्रश्न आपसे पूछेगा, तो यहां से ध्यान से देखो कि जब हम देखिए उत्तर वैदिक काल को पढ़ते हैं, उत्तर वैदिक काल की बात करते हैं, तो उत्तर वैदिक काल में इस घग्गर नदी को कहा जाता है सरस्वती नदी। क्या कहा जाता मित्रों? सरस्वती नदी कहा जाता। उत्तर वैदिक काल में घग्गर नदी को कहा जाता है सरस्वती नदी। लेकिन मित्रों जब हम वैदिक काल को पढ़ते हैं, वैदिक काल को पढ़ते हैं तो वैदिक काल में इस घग्गर नदी को क्या कहा जाता है? तब आपको याद रखना है द्वेषवती नदी कहा जाता है, द्वेषवती नदी कहा जाता है। उत्तर वैदिक काल में सरस्वती नदी, वैदिक काल में इसको द्वेषवती नदी। और उसके बाद में देखिए जब आप मनुस्मृति में देखोगे, मनुस्मृति में देखोगे तो मनुस्मृति में देखिए इस झील को क्या कहा गया है। यहां से आप देखोगे मनुस्मृति, तो मनुस्मृति में इस झील को देखिए क्या कहा गया है, तो याद रखना इसको ब्रह्मवर्त नदी कहा गया है। क्या कहा गया है? ब्रह्मवर्त नदी। तो ये देखिए उत्तर वैदिक काल में सरस्वती नदी, वैदिक काल में द्वेषवती नदी, और यहां से मनुस्मृति में कहा गया है इसको ब्रह्मवर्त नदी। ठीक है, तो यानी मनुस्मृति में ध्यान रखें ब्रह्मवर्त नदी, वैदिक काल में द्वेषवती नदी, उत्तर वैदिक काल में सरस्वती नदी। ये तो नाम के आधार पर बात हुई, लेकिन उसके बाद में इस नदी को आप नट नदी भी बोल सकते हैं, आप इसको मृत नदी भी बोल सकते हैं, आप इसको लेटी हुई नदी भी बोल सकते हैं, चौतांग नदी भी बोल सकते हैं, सोतर नदी भी बोल सकते हैं। कौन सी नदी को? घग्गर नदी को। लेकिन मित्रों यहां से आपसे एक प्रश्न और पूछा जा सकता है, एक प्रश्न आपसे यहां से और पूछा जा सकता है कि ये नदी मृत नदी यानी मर के जी हुई है। ये नदी यहाँ पर जब यहाँ पर देखिए कालीबंगा पीलीबंगा ये रंगमहल जब सभ्यताएं प्राप्त हुई थी, तो जब कालीबंगा की यहाँ से खुदाई हुई थी, तो अब जब ये नदी यहाँ से प्राप्त हुई थी, तो यहाँ से आपसे ये भी पूछ सकता है कि जो घग्गर नदी, इस घग्गर नदी की खोज किसके द्वारा की गई थी, तो वहां पर मित्रों आप याद रखना सी एस आल्थम, ये सी एस जो ओल्थम है, इन्होंने इस घग्गर नदी की खोज की थी। यानी घग्गर नदी की जो खोज है वो मित्रों किसके द्वारा की गई थी? तो याद रखना है सी एस ओल्थम है, इनके द्वारा इस घग्गर नदी की खोज हुई थी। तो ये तो मित्रों आपके सामने पूरी की पूरी घग्गर नदी की विशेषता हुई है। पहले आप ध्यान रखें कि घग्गर नदी कहां से निकलती है, घग्गर नदी कहां से निकलती है, पहले आप इनका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद में देखिए मैं आपको यहां से पूरी एक साथ इसकी बातों को क्लियर कर देता हूं। देखो दोस्तों, सबसे पहले दिमाग में रखो घग्गर नदी। घग्गर नदी कहां से निकलती है? शिवालिक हिमालय से। समांतर क्रम के आधार पर शिवालिक हिमालय से, नदियों के आधार पर यह कुमायूं या गढ़वाल हिमालय से घग्गर नदी कालिका माता मंदिर के पास हिमाचल प्रदेश से निकलती। यहां से निकली, हरियाणा में गई, हरियाणा से राजस्थान के टिब्बी तलवाड़ा हनुमानगढ़ में प्रवेश कर गई। हनुमानगढ़ में आती ही नदी क्या हो गई? विलुप्त हो गई। हनुमानगढ़ में आते ही नदी क्या हो गई? विलुप्त हो गई। लेकिन वर्षा ज्यादा होगी, वर्षा ज्यादा हो गई तो नदी कहाँ चली गई? गंगानगर के अनूपगढ़ सूरतगढ़ में चली गई। जैसे ही गंगानगर के अनूपगढ़ सूरतगढ़ में घग्गर नदी गई तो इस नदी में क्या आ गई? बाढ़ आ गई। इस नदी में क्या आ गई? बाढ़ आ गई। तो बाढ़ आते इस नदी का जल कहाँ चला गया? पाकिस्तान में चला गया। पाकिस्तान में कहाँ गया? फोर्ट अब्बास में। फोर्ट अब्बास है पाकिस्तान में, वहां तक इस नदी का जल है वो चला जाता। तो पाकिस्तान में तो देखिए जब इस नदी का जल जाता है तब तो इस नदी को घग्गर को बोल देते हैं हकरा नदी। पाकिस्तान में तो बोल देते हैं हकरा नदी, लेकिन इस नदी में बाढ़ आती है तो बाढ़ आने के कारण क्या कहेंगे? राजस्थान का शोक कहेंगे। क्या कहेंगे? राजस्थान का शोक। फिर वापस आ जाओ, जब ये हनुमानगढ़ जिले में ये नदी बहती है तो हनुमानगढ़ जंक्शन वो इस घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसा। तलवाड़ा जो झील है वो घग्गर नदी के पेटे से नीचे बसी हुई है, नीचे स्थित है या बसी हुई है। उसके बाद में देखिए गंगानगर का अनूपगढ़ और सूरतगढ़ घग्गर नदी के किनारे बसा है। इस घग्गर नदी के किनारे से कालीबंगा, पीलीबंगा और रंगमहल सभ्यता है वो यहां से प्राप्त हुई। फिर ये नदी गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले में जब बहती है तो दोस्तों ये नदी एक पाट के रूप में बहती है। इस घग्गर नदी का जो पाट है वो पाट कहलाता है नाली। क्या कहलाता है? नाली। तो घग्गर नदी का जो पाट है वो पाट नाली कहलाता है और भेड़ की जो नस्ल है वो भी नाली कहलाती है। फिर नाली जो क्षेत्र है गंगानगर हनुमानगढ़ का, वहां पर देखो बासमती चावल होता है। क्या होता है? बासमती चावल। और बासमती जब चावल यहां होते हैं तो इस बासमती चावल होने के कारण इसको कहा जाता है राइस बेल्ट। क्या कहा जाता है? राइस बेल्ट कहा जाता है। उसके बाद में देखिए ये नदी जब हरियाणा में बहती है तो हरियाणा में एक झील बनी है। कौन सी झील बनी है भाई? ओटू झील बनी है। इस ओटू झील को जो जल की आपूर्ति है वो कौन सी नदी करती है? घग्गर करती है। कौन सी नदी करती है? घग्गर नदी करती है।
उसके बाद में आप यहां से याद रखो कि घग्गर नदी को किस उपनाम से जाना जाता है। घग्गर नदी है नट्ट नदी, घग्गर नदी है नट नदी, ये मरत नदी है, ये लेटी हुई नदी है, ये सोतर नदी है, ये चौतांग नदी है। तो दिमाग में एक साथ याद रखो, नट मृत लेटी, नट मृत लेटी चौतांग सोतर, ठीक है, ये नदी इसके उपनाम है घग्गर नदी के। फिर यहां से याद रखो कि उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में सरस्वती, उत्तर वैदिक काल में सरस्वती, वैदिक काल में द्वेषवती, वैदिक काल में द्वेषवती, मनुस्मृति में ब्रह्मवर्त, और इसके अलावा इसको राजस्थान का शोक कहते। ये हो गए दोस्तों इसके उपनाम। और उपनाम के बाद भी आप याद करिएगा कि घग्गर नदी की खोज किसने की थी, तो खोजकर्ता कौन है? C S Altham, C S Altham. ये आपके सामने घग्गर नदी की यहां से स्थिति हुई। अब बोलो यहां से आपके सामने ये घग्गर नदी याद हुई या नहीं हुई? दोस्तों अगर घग्गर नदी यहां से याद हो गई है तो अपन देखिए यहां से नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि घग्गर नदी के अलावा राजस्थान में कौन-कौन सी आंतरिक जल प्रवाह की नदियां हैं वो बहती है, वो कहां से निकलती है, कहां जाकर के विलुप्त होती है, कौन सी नदी के किनारे कौन सी सभ्यता प्राप्त होती है, कौन कौन सी नदियों की क्या क्या विशेषता है। तो दोस्तों उनकी हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप बने रहिएगा इस चैनल के साथ, लगातार आपको ऐसे वीडियो है वो बार-बार मिलते रहेंगे। बार-बार दोस्तों आपको ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। और अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर अब भी नहीं किया है दोस्तों, अभी भी आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो पहले दोस्तों आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर आप इनको शेयर करें। दोस्तों जरूर से जरूर आप इनको शेयर करें ताकि उन बच्चों के, उन बच्चों के पास भी इस वीडियो का जो प्रारूप है वो उनके तक पहुंच जाए। तो दोस्तों यहां से आप इस वीडियो को शेयर है वो जरूर कर दें, यानी यहां से आप इनको शेयर करें। अभी भी आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब है वो जरूर कर ले, ताकि यहां से जो भी वीडियो अपलोड किया जाएगा उसका पहला नोटिफिकेशन है वो आपके पास मिलता मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिएगा आप इस चैनल के साथ। Thank you.